नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशन चैनल में। आज हम सीखने वाले हैं बैक्टोक्लेव डीएस ड्राई सिरप के बारे में। तो हम सीखेंगे उसके बेसिक यूज के बारे में कि कौन से अलग अलग मेडिकल कंडीशंस को ये सिरप जो है वो ट्रीट करता है, और उसके साइड इफेक्ट्स के बारे में सीखेंगे, उसके डोज के बारे में सीखेंगे कि बच्चों के लिए ये खासकर यूज़ की जाती है तो उसका डोज कैसे हम कैलकुलेट कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं आज का लेक्चर और जानते हैं बैक्टोक्लेव डीएस ड्राई सिरप के बारे में। तो उसको डीएस क्यों कहा जाता है वो भी हम समझेंगे, और किस तरह से मेडिकेशंस का आप सही उपयोग कर सकते हैं तो डिटेल में जानते हैं आज के लेक्चर के अंदर। तो ऐसे ही आपको सीखना है बहुत सारी बीमारियों के बारे में, उपचार के बारे में, तो मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं कि जो PHARMAROCKS के ऊपर आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो ये कोर्स ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप नंबर है 9016312020। तो अब आते हैं टॉपिक पे और समझते हैं बैक्टोक्लेव डीएस ड्राई सिरप के बारे में। तो ये ऐसा क्लास का मेडिकेशन की जिसको हम एंटीबायोटिक्स कहते हैं, और एंटीबायोटिक्स के अंदर इसके अंदर दो एंटीबायोटिक का कॉम्बिनेशन है। एक जो है वो एमोक्सिसिलिन है कि जो 5 एम एल के अंदर 400 एम जी जितना प्रेजेंट होता है, और क्लेवुलेनिक एसिड की जो 57 मिलीग्राम प्रेजेंट होता है। तो इसी के कारण जो उसका टोटल जो होता है 457 होता है। तो इसी के कारण यहाँ पे जो है वो लिखा हुआ है कि बैक्टोक्लेव डीएस और 457। अब डीएस का मतलब क्या है वो भी मैं आपको आगे समझाता हूँ। उससे पहले जान लेते हैं कि जो बैक्टोक्लेव है उसका ब्रांड नेम है और उसके मैन्युफैक्चर जो है वो माइक्रोलैब्स लिमिटेड है कि जिसका हेडक्वार्टर्स जो है वो बेंगलोर में है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि माइक्रोलैब्स जो है वो एक इंडियन फार्मास्यूटिकल कंपनी है और उसका हेडक्वार्टर्स जो है वो बेंगलोर में, और ये बहुत सारे फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स जो है वो मैन्युफैक्चर करते हैं। कि उसके एक फेमस प्रोडक्ट आपको शायद पता होगा कि जो डोलो 650 टैबलेट आप यूज़ करते हैं उसके मैन्युफैक्चर भी माइक्रोलैब्स लिमिटेड है। आगे जानते हैं उसके बारे में कि जो हमने बात की कि डीएस क्यों लिखा जाता है। तो सबसे पहले आप यहाँ पे नीचे एक प्रोडक्ट है वो देखो, मैं हाईलाइट कर रहा हूँ कि सिर्फ बैक्टोक्लेव लिखा हुआ है। तो जो बैक्टोक्लेव जो ओरिजिनल है वो 3.3 ग्राम रहता है कि जिसको सिंगल स्टैंडर्ड कहा जाता है, और उससे डबल स्ट्रेंथ वाला ये अवेलेबल होता है बैक्टोक्लेव डीएस कि जिसके अंदर 6.6 ग्राम है, कि जो ऑलमोस्ट डबल हो जाता है कि 3.3 से 6.6 होता है, और सेम 30 एम एल में ही ये कंटेंट रहता है, तो उसके कारण यहाँ पे लिखा जाता है डीएस यानी कि डबल स्टैंडर्ड। और जो सिंगल स्टैंडर्ड होता है उसके अंदर टोटल कंटेंट होता है 3.3 ग्राम।
तो इस तरह से ये प्रॉपर कंपोजिशन जो है वो उसका तैयार होता है। तो जानते हैं अब कि एमोक्सिसिलिन क्या है। तो एमोक्सिसिलिन जो है वो एमिनो पेनिसिलिन क्लास का एंटीबायोटिक है कि जिसको बीटा लैक्टम एंटीबायोटिक भी हम कहते हैं, और ये एक प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन है और जो बहुत सारे बैक्टीरियल इन्फेक्शंस को ट्रीट करने के लिए यूज़ किया जाता है। अब दूसरा सवाल ये हो कि पोटेशियम क्लेवुलेनेट का यहाँ पे रोल क्या है कि कॉम्बिनेशन में पोटेशियम क्लेवुलेनेट क्यों ऐड किया गया है। तो इसका सिंपल एक्सप्लेनेशन ये है कि जब भी कोई पेशेंट या फिर पर्सन एमोक्सिसिलिन लेता है तो क्या होता है कि उसके अंदर जो बैक्टीरियाज जो होते हैं वो एमोक्सिसिलिन के स्ट्रक्चर को डिस्ट्रॉय करने के लिए एक एंजाइम को रिलीज करते हैं और वो एंजाइम का नाम होता है बीटा लैक्टमेज एंजाइम। और ये बीटा लैक्टमेज एंजाइम के पास ऐसी प्रॉपर्टीज होती है कि जो क्या करता है, पेनिसिलिन के स्ट्रक्चर को डिस्ट्रॉय कर देता है। तो मान लो आपने एमोक्सिसिलिन ली और उसके बाद आपके शरीर के ही अंदर मौजूद जो बैक्टीरिया है वो बीटा लैक्टमेज रिलीज करेंगे और जो आपने एमोक्सिसिलिन ली है उसके स्ट्रक्चर को डिस्ट्रॉय कर देंगे कि जिससे क्या होगा कि आपको मेडिसिन लेने के बाद उसकी कोई इफेक्ट ही नहीं होगी। तो ये प्रॉब्लम ना हो इसलिए पेनिसिलिन या फिर एमोक्सिसिलिन या फिर टिकारिसिलिन के साथ पोटेशियम क्लेवुलेनेट ऐड किया जाता है, बिकॉज पोटेशियम क्लेवुलेनेट जो है वो बीटा लैक्टमेज इनहिबिटर ड्रग के तौर पे काम करता है। मतलब कि मान लो बैक्टीरिया ने बीटा लैक्टमेज एंजाइम रिलीज भी कर दिया, पर जो पोटेशियम क्लेवुलेनेट क्या करेगा, वो एंजाइम की एक्टिविटी को जो है वो तुरंत डिस्ट्रॉय कर देगा कि जिससे एमोक्सिसिलिन का जो स्ट्रक्चर है वो डिस्ट्रॉय नहीं होगा, बल्कि बैक्टीरिया द्वारा रिलीज किया हुआ एंजाइम डिस्ट्रॉय हो जाएगा। कि इसी पर्पज से पोटेशियम क्लेवुलेनेट जो इसके साथ कॉम्बिनेशन में जो है वो यूज किया जाता है। अब आगे बात करते हैं उसके कंटेंट की और किस तरह से एक एम एल के अंदर कितना कंटेंट रहता है, दो एम एल में कितना रहता है और उसका डोज क्या है वो हम जानते हैं। तो यहाँ पे आप लेबल के ऊपर देख सकते हैं कि पाँच एम एल समझो कि आप कंटेंट लेते हैं तो एमोक्सिसिलिन की जो उसका सॉल्ट फॉर्म एमोक्सिसिलिन ट्राईहाइड्रेट के फॉर्म में है तो वो रहेगा 400 मिलीग्राम जितना, और जो क्लेवुलेनिक एसिड है वो रहता है 57 मिलीग्राम जितना इसके अंदर। फिर उसको बनाया कैसे जाता है कि ये तो ड्राई फॉर्म में दिया हुआ है पाउडर, तो उसमें से आप सिरप कैसे तैयार करें, सस्पेंशन कैसे तैयार करें। तो सबसे पहले जो बॉटल दी जाती है उसको थोड़ा सेक कर दिया जाता है कि जो पाउडर जो होता है उसको आपको पहले सेक करना होता है, और उसके बाद सेकंड स्टेप आपका रहता है कि जो आपको वाटर फॉर इंजेक्शन दिया हुआ है उसको तोड़ना रहता है और वो आप पाउडर के अंदर मिक्स कर देते हैं। फिर पाउडर के अंदर जो एक लेवल होता है बॉटल के अंदर, तो वो लेवल तक जो है वो पेस्ट के लिए आप मिक्स करते हैं वाटर फॉर इंजेक्शन, और फिर से बॉटल को जो अच्छे से सेक करते हैं कि जिससे मिक्सिंग हो जाती है मेडिसिन्स का और फिर वो आप जो है वो दे सकते हैं पेशेंट को। फिर ध्यान ये रखना है कि जब भी आप प्रॉपर ये मिक्सिंग करके कंटेंट तैयार कर लेते हैं तो विद इन सेवन डेज़ के अंदर ये जो सस्पेंशन या फिर जो सिरप तैयार होती है उसको यूज़ करनी होती है। और जब तक आप उसको यूज़ करते हैं इतने दिनों तक रेफ्रिजरेटर में उसको स्टोर करना होता है। आगे जान लेते हैं उसके डोज के बारे में। तो चाइल्ड के लिए ये जो डोज होता है सस्पेंशन का 25 से लेकर 75 मिलीग्राम होता है पर केजी पर डे के हिसाब से। मान लो कि बच्चे का वजन जो है वो 10 किलोग्राम है तो 10 किलोग्राम के लिए उसका डोज हो जाएगा 250 से लेकर 750 मिलीग्राम पर डे जितना। तो उसमें से मान लो आपने डिसाइड किया कि आपको 750 मिलीग्राम पर डे जितना डोज डिलीवर करना है बच्चे को, तो उसके लिए आप उसको डिवाइडेड डोज में मेडिकेशन देंगे कि 700 मिली 750 मिलीग्राम के आप तीन डिवाइड कर देंगे डोज 250 प्लस 250 प्लस 250, तो पूरे दिन में 750 मिलीग्राम जितना डोज जो है वो डिलीवर हो जाएगा। तो उसके लिए कितना एमएल दिया जाए, तो आप मान लो कि एक एमएल जो होता है कंटेंट उसके अंदर 80 मिलीग्राम जितना एमोक्सिसिलिन होता है। अगर आप 2 एमएल जितना देते हैं तो उसके अंदर 160 mg होगा, 3 ml के अंदर 240 मिलीग्राम, 4 ml दिया जाता है तो 320 और 5 ml दिया जाता है तो 400 मिलीग्राम जितना एमोक्सिसिलिन उसके अंदर प्रेजेंट होगा। तो उसके लिए आप खासकर ये करेंगे कि आपको 250 मिलीग्राम दिन में तीन बार देना है, तो आप उसके नियर बाय आप देखो कि 3 ml देने से 240 मिलीग्राम जितना डोज डिलीवर हो सकता है एक बार में। तो इस हिसाब से आप 3 ml जितना कंटेंट बच्चे को दिन में तीन बार जो है वो दे सकते हैं। तो इस तरह से प्रॉपर डोज कैलकुलेट करने के बाद मेडिसिन जो है वो दी जाती है। यूज़ की हम बात करें तो जब मिडल ईयर इन्फेक्शन होता है बच्चों में, मतलब कि कान में दर्द होता है, वहाँ पे पस फॉर्मेशन होता है, ओटाइटिस मीडिया भी हम कहते हैं कि ये प्रॉब्लम कई बार होता है बच्चों के अंदर कि कान में से जो है उनको पस आना शुरू हो जाता है, उनको वहाँ पे दर्द होता है, तो वो कंडीशंस को ट्रीट करने के लिए Bactoclav DS dry syrup use किए जाते हैं। सेकंड, टूथ इन्फेक्शन, मतलब कि दांत में इन्फेक्शन हुआ है, वहाँ पे कैविटीज बनी है, दर्द हो रहा है और वहाँ पे समझो कि सूजन हो गई है मसूड़ों के अंदर, तो वो कंडीशंस को ट्रीट करने के लिए भी डेंटिस्ट जो है वो बच्चों को ये प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। तीसरा, न्यूमोनिया की कंडीशन की जो एक रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन है, तो उसके इलाज में भी ये मेडिकेशन यूज़ की जाती है। स्किन इन्फेक्शन हुए, यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन है, टाइफाइड हुआ है और नजल साइनसिस की कंडीशन है, या फिर स्ट्रेप थ्रोट यानी कि गले के में खारास जैसे प्रॉब्लम है, तो ये सभी कंडीशंस को ट्रीट करने के लिए ये मेडिकेशन यूज़ की जाएगी। अब उसके मैकेनिज्म के कैसे काम करता है, तो एमोक्सिसिलिन क्या करता है, जो बैक्टीरिया के अंदर जो उनके सेल वॉल होती है उसको डिस्ट्रॉय कर देता है।
यहाँ पे आप देखो कि ये बैक्टीरिया के आसपास उसकी एक सेल वॉल है कि जो उसके प्रोटेक्शन के लिए ज़रूरी है, पर हमारी ये जो मेडिकेशन है वो डायरेक्टली टारगेट करती है ये सेल वॉल सिंथेसिस के ऊपर। अगर सेल वॉल का सिंथेसिस नहीं होगा पाएगा या फिर जो बनी हुई सेल वॉल डिस्ट्रॉय हो जाएगी तो बैक्टीरिया आगे जो है वो सर्वाइव नहीं कर पाता और उसकी डेथ हो जाती है। तो ये मेडिकेशन लेने के बाद क्या होता है, बैक्टीरिया की जो मात्रा जो है वो, जो संख्या है वो धीरे धीरे कम होती जाती है और आपका इन्फेक्शन जो है वो ठीक होता है। अब आगे बात करते हैं उसके साइड इफेक्ट्स की। तो ये मेडिकेशंस लेने के बाद नोजिया वॉमिटिंग हो सकता है, डायरिया हो सकते हैं, पेट में दर्द हो सकता है, सिर दर्द, रैशेस हो जाने स्किन के ऊपर, वजाइनल ईचिंग या फिर डिस्चार्ज, जीभ के ऊपर सूजन देखने को मिलना, वहाँ पे हेयरी टंग देखने को मिलना, तो ये कुछ साइड इफेक्ट्स ये मेडिकेशंस कर सकती हैं। वार्निंग्स की हम बात करें तो ये मेडिकेशंस देने से पहले जो बच्चे के पेरेंट्स होते हैं उनके साथ एक काउंसलिंग करना ज़रूरी होता है कि अगर बच्चे को पास्ट में एलर्जी है एम्पेसिलिन की या फिर एमोक्सिसिलिन की या फिर पेनिसिलिन की, तो ये मेडिकेशन प्रिस्क्राइब नहीं करनी चाहिए। फिर सेकंड कंडीशन लीवर प्रॉब्लम है कोई, तीसरा आ, कोई ब्लॉकेज है नॉर्मल ब्लाइल फ्लो के अंदर बच्चे के अंदर, सीवियर रीनल इम्पेयरमेंट है मतलब कि उसके किडनीज खराब है या फिर किडनी अच्छे से काम नहीं कर रही, या फिर उसको एलर्जी है पेनिसिलिन या फिर सेफालोस्पोरिन की, तो ऐसी कंडीशन में ये मेडिकेशन प्रिस्क्राइब नहीं की जाती। तो ऐसे ही सीख सकते हैं आप डिटेल में मेडिसिन कोर्स में बहुत सारी दवाइयों के बारे में डिसीज एंड मेडिसिन कोर्स के अंदर कि जो आप PHARMAROCKS के ऐप ऊपर एक्सेस करते हैं कि जिसका STUDY MATERIAL, उसके पीपीटीज वगैरह आप एक्सेस कर सकते हैं। तो इसको ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं 9016312020 पे, या फिर हमारी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Good luck and all the best.